एनसीआरबी का डाटा कहता है कि 87 रेप्स हर रोज हमारे देश में होते हैं। कठुआ में जब रेप हुआ तो आ, भाजपा के लोग रेपिस्ट के समर्थन में आ खड़े हुए। कौन डरेगा जब सजा नहीं हो रही, सजा होने में इतना समय लगता है। देखिए, ये तो अच्छी बात है कि सारा कुछ सुप्रीम कोर्ट के संज्ञान में होगा, और पर the Supreme Court also can not take cognizance of each case. हमारे देश में आज रेप एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है। एनसीआरबी का डाटा कहता है कि 87 रेप्स हर रोज हमारे देश में होते हैं। कितने ही मीडिया में आ जाते होंगे, बहुत कम। ये क्यों हो रहा है? ये आप देखिए, जब केंद्र में अनफॉर्चुनेटली एक ऐसी सरकार होगी जहां पर हर शोषण करने वाले को ना सिर्फ संरक्षण पर बढ़ावा भी मिलेगा। चाहे आप देखिए योगी आदित्यनाथ जी ने उत्तर प्रदेश में स्वामी चिन्मयानंद का केस वापस लेने के ऑर्डर दे दिए थे, या आप देखें बृजभूषण के खिलाफ आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, कोई अरेस्ट नहीं हुआ, जबकि दिल्ली पुलिस ने कोर्ट में कहा कि उनके खिलाफ बहुत प्रमाण हैं। आप देखें कि कठुआ में जब रेप हुआ तो आप भाजपा के लोग रेपिस्ट के समर्थन में आ खड़े हुए, या फिर आप देखें कि ऐसे कितने ही संस्कारी बलात्कारी, ये एक टर्म कॉइन भाजपा ने ही की थी, उन्होंने ही बुलाया था बलात्कारियों को संस्कारी। तो ये जब तक ये कल्चर चलता रहेगा तो लोगों के मन में भय नहीं होगा।
लेकिन कोर्ट ने पश्चिम बंगाल सरकार की हिंसा पे सवाल उठाए। उन्होंने कहा जो कार्रवाई की गई काफ़ी एक तरह से लेट कार्रवाई हुई, एफआईआर करने में देरी हुई और इस तरह की जो अथॉरिटीज़ जो थे उन्होंने जल्दी से कोई कदम नहीं उठाया।
देखिए, अब क्योंकि वो पूरा मामला अंडर इन्वेस्टिगेशन है तो, और मुझे जहाँ तक जानकारी है कल्प्रिट को भी अरेस्ट कर लिया गया है, और वो इसलिए भी हो पाया कि मीडिया की नज़र में ये केस आ गया। तो मैं इसलिए बार-बार आपको बता रही हूँ कि बहुत से ऐसे और केसेस हैं, 87 केसेस पर डे हैं एक्चुअली जो हो रहे हैं। और
महाराष्ट्र के बदलापुर में एक स्कूल के साथ ऐसी एट्रोसिटीज़ की बात सामने आई है, जो सेक्सुअल हैरेसमेंट की बात, उस मामले में सरकार की तरफ से कहा गया कि एसआईटी गठित की गई, किसी को बख्शा नहीं जाएगा।
देखिए, बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। आप कमीशंस गठित कर दीजिए, एसआईटी गठित कर दीजिए, बट रूट क्या है? अगर हमारे देश में केंद्र में एक ऐसी सरकार बैठी है जो रेपिस्ट को ना सिर्फ संरक्षण पर बढ़ावा भी देती है, तो वो डेफिनेटली ट्रिकल डाउन मैसेज क्या होगा? कौन डरेगा जब सज़ा नहीं हो रही, सज़ा होने में इतना समय लगता है। अगर कोई भाजपा से रिलेटेड निकल आता है तो उसको संरक्षण मिलता है, प्रोत्साहन और बढ़ावा भी मिलता है। तो ये बहुत चिंता का विषय है और सरकार को भी सोचना चाहिए कि अपने साथ ऐसे लोगों को ना लें और उनको डिसमिस करें तुरंत प्रभाव से। अभी मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आपको बताया उस टेप के बारे में जहां एन बीरेन सिंह जी पूछते हुए दिख रहे हैं कि वो जो कारगिल योद्धा की वाइफ थी जिनको नग्न अवस्था में पूरे मणिपुर में परेड किया गया, उसके बाद उनका रेप हुआ, वो पूछ रहे हैं उस ऑडियो में कि प्रूफ कहाँ है कि रेप हुआ, कि हमें कहना चाहिए था कि उस मॉब ने तो कपड़े दिए महिलाओं को और बचा लिया, हमें तो रिवॉर्ड करना चाहिए था उस मॉब को जिन्होंने बचा लिया, ये तरह का स्पिन देना चाहिए था।
जी।
वो ऐसा कहते हुए दिख, दिख रहे हैं। तो कैसे महिला सुरक्षा की बात कर सकती है भाजपा?